चलिए, सो नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं। सो प्रीवियस लेक्चर में हमने ईपीएस के बारे में डिस्कस किया, डाइल्यूटेड ईपीएस के बारे में डिस्कस किया। सो यूजुअली मैं हमेशा क्लास में बोलता रहता हूं कि आपको थ्योरी चैप्टर्स के ऊपर ज्यादा फोकस करना है, क्योंकि 70% मार्क्स किसके हैं? थ्योरी। तो आज एक प्रैक्टिकल टॉपिक्स की थ्योरी भी हम पढ़ने जा रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पर शेयर रेशियो। सो इसके अंदर आज हम सबसे पहले डिस्कस करने जा रहे हैं price earning ratio. Very very important ratio के बारे में आज हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसका नाम है PE, price earning ratio. So price earning ratio को समझें, थ्योरी को समझें, उसके पहले हमें कुछ छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को सीखना पड़ेगा। डेफिनेशन तो हम पढ़ेंगे जो बुक में डेफिनेशन लिखी है, बट हमें एनालिसिस भी करना है। तो अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछता हूं। मान के चलिए एक कंपनी के शेयर की कीमत 100 रुपए है, ठीक है सर, और उसका ईपीएस 50 है। तो इसका मतलब सर अगर हम 100 डिवाइडेड बाई 50 करें तो आता है 2। यही आपका क्या है? PE ratio. ये क्या होता है आपका PE ratio, market price divided by EPS. मतलब फॉर्मूला है एमपीएस अपॉन में ईपीएस। तो सर अगर किसी कंपनी की प्राइस 100 रुपए है, मार्केट प्राइस 100 रुपए, और आप 100 रुपए इन्वेस्ट करके 50 रुपए कमा रहे हैं, इसका मतलब पी रेशियो 2 है। तो आप ये रेशियो ज्यादा चाहेंगे या कम चाहेंगे? इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से इट शुड बी हायर और शुड बी लोअर होना बेटर होगा। आपको इस बात का आंसर देना है। आपके सामने मैंने फॉर्मूला लिखा है। इसका दूसरा नाम है प्राइस मल्टीपल और अर्निंग मल्टीपल्स। हेलो, आपको सुनाई दे रहा है मेरी आवाज? मैंने आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछे हैं। I guess am I properly audible to all of you, क्योंकि चैट बॉक्स में कुछ लिख नहीं रहे हैं। तो आई एम आस्किंग यू कि सर ये रेशियो हाई होना चाहिए या लो इज गुड, क्या लगता है आप लोगों को? प्राइस अर्निंग रेशियो हमने बोला कि अगर मैं 50 रुपीज अर्न कर रहा हूं, 100 रुपी किसी शेयर को खरीदने के लिए उसकी मार्केट प्राइस ही देनी पड़ेगी ना। आप सोचिए, आज आप टाटा कंपनी का शेयर मार्केट में खरीदने जाते हैं और उसके लिए 100 रुपए देने को तैयार हैं, और 100 रुपए के लिए आपको 50 रुपए मिलने वाले, 100 रुपए लगाकर आप एक शेयर के ऊपर 50 रुपीज कमा रहे हैं। इसका मतलब अगर आपने 100 शेयर खरीद लिए तो इसका मतलब 50 इंटू 100, 5000 आप कमा रहे हैं 100 शेयर के ऊपर, और 100 शेयर के लिए 100 रुपीज आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ा, तो 10,000 रुपए लगाकर आप कितना कमा रहे हैं? फाइव थाउजेंड कमा रहे हैं। तो ये रेशो आप चाहेंगे ज्यादा हो या लोअर हो? बहुत सारे स्टूडेंट लिख रहे हैं लोअर होना चाहिए। अभी भी नहीं समझे क्योंकि थ्योरी समझना ही इंपॉर्टेंट काम है। सर एक कंपनी का शेयर हजार रुपए है, ए कंपनी, दूसरी कंपनी है उसका शेयर है पांच सौ रुपए का। ध्यान से समझना, ए कंपनी और बी कंपनी दोनों के शेयर की मार्केट प्राइस हमने लिख ली। अब आप देखते हैं आंसर चेंज करते हैं कि नहीं चेंज करते हैं। दोनों IT sector में ही कंपनी है। इस कंपनी का प्रॉफिट टेन थाउजेंड है, इस कंपनी का प्रॉफिट भी टेन थाउजेंड है। पी रेशो निकालो दोनों के, ये ए और ये बी। तो सर आपने बताया मार्केट प्राइस, अगर मान के चलें ये हम थाउजेंड का शेयर है, ये फाइव हंड्रेड का शेयर है, और दोनों का प्रॉफिट टेन टेन थाउजेंड है, और मान के चलिए दोनों के पास हजार हजार शेयर ही हैं। तो सबसे पहले ईपीएस निकाल लें, एक दो तीन, दोनों का ईपीएस दस आ गया, ये तीन जीरो मैंने उड़ा दिए, थाउजेंड थाउजेंड शेयर थे, है ना, तो ईपीएस दस आया। अब पी रेशो निकालें तो एमपीएस, ये मार्केट प्राइस है थाउजेंड डिवाइडेड बाई कर दो टेन, तो रेशो आया हंड्रेड। और इधर करें तो sir MPS divided by EPS, मतलब आप सोचो कि आप यहां पर थाउजेंड रुपीज लगाकर, यहां पर आप थाउजेंड रुपीज लगाकर कितने कमा रहे हो? सौ रुपए कमा रहे हो। और यहां पर अभी देखा जाए, अगर आप ध्यान से देखें, दोनों का ईपीएस मैंने सेम रखा है। अगर आप देखें टेन थाउजेंड है, दोनों के पास थाउजेंड थाउजेंड शेयर मैंने, अभी भी आप हाई और लो में आंसर नहीं दे पा रहे हैं, तो अब आपका आंसर चेंज हो गया, कई लोगों ने लो लिखना शुरू कर दिया। तो सर जितना ज्यादा जो रेशियो होता है उतना शेयर ओवर प्राइज्ड, कि दस हजार रुपए के लिए भी सौ रुपए पे कर, यहां सोचो इसकी अर्निंग टेन थाउजेंड है और इसका शेयर थाउजेंड है, share price market price thousand है, इसकी अर्निंग टेन थाउजेंड है और इसका मतलब कहीं ना कहीं वो ओवर प्राइस है। तो ज्यादा पी रेशियो अगर किसी कंपनी का होता है तो उसका शेयर प्राइस ओवर प्राइस्ड होता है। क्या होता है? Over priced. और आप ओवर प्राइस चीज को बाय करना पसंद करोगे या बेचना पसंद करोगे? You want to hold और you want to invest, क्या करना पसंद करोगे? अगर गोल्ड महंगा हो जाए तो खरीदोगे कि बेचोगे?
तो सर ऑब्वियसली बात है सेल करेंगे। तो हायर पी रेशियो का मतलब क्या है कि कंपनी की शेयर प्राइस कहीं ना कहीं क्या है, ओवर प्राइस्ड है। तो जितना ज्यादा पी रेशियो बढ़ेगा उतना ज्यादा कंपनी का शेयर ओवर प्राइस हो। तो इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री कंपेयर करने के लिए हम पी रेशियो को क्या करते हैं, यूज करते हैं। अगर हायर पी रेशियो है मतलब शेयर प्राइस ओवर प्राइस्ड है, इसीलिए यहां पे लिखा है। अगर थ्योरी में पढ़ें तो फॉर्मूला तो ईपीएस डिवाइडेड बाई, मैंने उल्टा लिख दिया है, मतलब मैंने तो नहीं लिखा, वो टीम वालों ने बनाया है, ये फॉर्मूला उल्टा कर दिया है उन्होंने, ध्यान रखना, ये फॉर्मूला उल्टा लिख दिया है, तो मैं इसको काट दे रहा हूं। MPS divided by EPS is equal to P ratio होता है ना। तो नोट्स में ध्यान रखना इस चीज को कि एमपीएस डिवाइडेड बाई ईपीएस, वो नोट्स में तो वो ऑलरेडी अपलोडेड है तो उसको करेक्शन कर लेना है ना, किसी को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सो एम आई क्लियर कि हायर द रेशियो मतलब कंपनी कहीं ना कहीं क्या है, ओवर प्राइस। अब कुछ की टेक अवेज भी हमें यहां पर समझने पड़ेंगे, क्योंकि थ्योरी सेगमेंट है, USCMA is all about theory, बार बार ये रिपीट करते रहूंगा ताकि आप थ्योरी को प्रैक्टिकल जैसे पढ़ें, और जो नोट्स मैंने आपको दिए हैं वो सारी चीजें उसमें मैं कवर कर रहा हूं। तो सर आपने एक बात बताई कि हम दो कंपनी को अगर कंपेयर कर रहे हैं और अगर हमने देखा कि एक कंपनी का पी रेशियो ज्यादा है मतलब वो शेयर ओवर प्राइस है, तो ओवर प्राइस चीज में रिस्क ज्यादा होती है। अब कुछ की पॉइंट्स यहां पे मैंने मेंशन कर दिए हैं। A high P ratio could mean that company stock is overvalued, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इतने अच्छे तरीके से मैंने आपको बता दिया कि वही कंपनी दस हजार कमा रही है, थाउजेंड रुपीज है और उसका फाइव हंड्रेड है। और investor high growth rate in the future, अगर कोई कंपनी का शेयर बहुत ज्यादा प्राइस हो जाए, एक हजार हो गया, ये पांच सौ हो गया, तो इन्वेस्टर कहीं ना कहीं इसमें ज्यादा इन्वेस्ट करना पसंद कर रहे हैं। यार किसी चीज को बार बार लोग बाय करते जाएंगे तो उसकी वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी कि नहीं। आप सोचो सभी लोग गोल्ड खरीदना शुरू कर दें तो गोल्ड कहीं ना कहीं ओवर प्राइस हो जाएगा या अंडर प्राइस हो जाएगा। तो सर इन्वेस्टमेंट जब किसी कंपनी में बहुत ज्यादा पी रेशियो हो जाता है ना, तो इसका मतलब जो इन्वेस्टर है वो उससे बहुत ज्यादा हाई ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये एमसीक्यू में पूछा जाएगा, investor are expecting high growth rate in the future. तो ज्यादा पी रेशियो मतलब एक्सपेक्टेशन क्या है इन्वेस्टर की उस कंपनी से ज्यादा है। तो जब कभी भी आप किसी कंपनी को कंपेयर करें तो आपको इंडस्ट्री इंडस्ट्री क्या करना चाहिए, इंडस्ट्री का एवरेज पीई देखना चाहिए। इंडस्ट्री का एवरेज पीई कैसे देखेंगे सर हम? अरे बेटा कहीं ना कहीं सेक्टर होते हैं ना, आईटी सेक्टर होता है एक, जैसे टाटा, इंफोसिस और जो भी सत्यम, जो भी आपकी आईटी कंपनीज हैं उन सबका कंबाइंड पी रेशियो निकालकर हमारी कंपनी के पी रेशियो से क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रेशियो, सिर्फ फॉर्मूले को याद नहीं करना है कि व्हाट इज द कैलकुलेशन, पता चले आपने सिर्फ फॉर्मूला रट लिया कि MPS divided by EPS is equal to P ratio, this is wrong approach. You have to understand कि एक डॉलर लगाकर हम कितना कमा रहे हैं। जैसे मैंने अभी आपको यहां पे मेंशन करके दिया नीचे कि सर कितने डॉलर लगा के हम कितना कमा रहे हैं। अगर आप फिर से सोचेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रेशियो, इसलिए मैं ज्यादा डेप्थ में समझा रहा हूं कि सर अगर मैं दस रुपए लगाकर दो रुपए कमाता हूं तो ये पांच रुपए, मेरा पी रेशियो फाइव है। मैं हंड्रेड लगाकर हंड्रेड कमाता हूं तो मेरा पी रेशियो वन है। तो एज ए इन्वेस्टर मैं हमेशा क्या चाहूंगा, लो पी चाहूंगा ना, कि सौ रुपए लगाकर मैंने सौ कमा लिए तो कहीं ना कहीं मेरा मैं परसेंटेज ऑफ अर्निंग भी पता कर पाऊंगा कि परसेंटेज ऑफ अर्निंग्स कितनी हो रही है मुझे, ये मैं डेफिनेटली पता कर पाऊंगा कितना अर्निंग किया है, कितना प्रॉफिट किया है। ये सारा मैटर कहीं ना कहीं मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब क्योंकि पी रेशो का रिलेशनशिप भी हमें समझना है, अब पी रेशो निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, एक तो सर ईपीएस चाहिए, और ईपीएस का क्या मतलब होता है प्रीवियस लेक्चर में पढ़ के आ रहे हैं। पीई रेशो निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, कंपनी का profit attributable to equity share चाहिए, ये चाहिए ना आपको। तो प्रॉफिट कहां से निकलता है, प्रॉफिट कहां से निकालोगे, कैसे पता करोगे किसी कंपनी का प्रॉफिट? फटाफट चैट बॉक्स में मेंशन करो, कहां से पता करोगे प्रॉफिट? हम्म, कहां से पता करेंगे प्रॉफिट? हम्म, इनकम स्टेटमेंट से sir, profit and loss account से। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को कंपनी मैनेज कर सकती है कि नहीं कर सकती है, मैनिपुलेट कर सकती है कि नहीं कर सकती है?
आप एज ए इन्वेस्टर किसी कंपनी में इन्वेस्ट करने जा रहे हो, एज ए इन्वेस्टर सोचो तो आप कंपनी का क्या देख रहे हो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखोगे, ये जो बना होगा पी एंड एल। तो इसको तो मैनिपुलेट किया जा सकता है। सेल्स कंपनी की 1000 हुई है, कंपनी ने 10,000 दिखाई है, अपने ही रिलेटिव को माल बेच दिया और उससे वापस से परचेस कर लिया, परचेस इधर डाल दिया आपने। हाँ सर, तो उससे आप क्या करोगे, हायर ईपीएस दिखाने की कोशिश करोगे। तो कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होते हैं, फ्रॉडुलेंट तरीके से कई बार क्या कर लिए जाते हैं। Manager earning sometimes by fraudulent means, क्योंकि मैनेजमेंट का कहीं ना कहीं इंसेंटिव्स भी इन्वॉल्व होता है। इंसेंटिव कैसे, कंपनी का जो मैनेजर होगा, जो कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होगा ना, वो कंपनी के मैनेजर को बोलेगा कि भैया हमें तो कंपनी का प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा दिखना चाहिए, क्योंकि अगर कंपनी का प्रॉफिट ज्यादा होगा तो इन्वेस्टर अट्रैक्ट होंगे और प्रॉफिट ज्यादा होगा तो ईपीएस ज्यादा होगा। तो इसीलिए कई बार पी रेशो को मैनिपुलेट कर लेते हैं। The relationship between accounting data and stock price is crucial, क्योंकि अकाउंटिंग की स्टॉक प्राइस और स्टॉक प्राइस तो मार्केट ड्रिवन होती है और कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कई बार मैनेजर मैनेज कर लेते हैं फ्रॉडुलेंट तरीके से। बोगस सेल्स दिखा दी, अपने ही एक रिलेटेड पार्टी बना दी, उनको सेल्स कर दिया। तो इसीलिए यहां पर कुछ एनालिसिस यहां पर लिखे हुए हैं। Decrease in investor required rate of return, अगर किसी शेयर होल्डर के द्वारा, इन्वेस्टर के द्वारा कंपनी से रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कम एक्सपेक्ट किया जाता है कि यार हमको ये 10% ही दे दे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो कंपनी अगर 12% दे रही है तो उसकी शेयर प्राइस क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। इसलिए लिख रहे हैं decrease investor required rate of return will cause the share price to go up. आप सोचिए, आप सोच रहे हैं कि यार मुझे टाटा कंपनी तो 10% ही रिटर्न चाहिए, वो आपको 15% दे रही हो तो क्या होगा, आप उस शेयर को खरीदोगे कि नहीं खरीदोगे? तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या होती है, जो आपकी एक्सपेक्टेशन होती है। दिस इज योर एक्सपेक्टेशंस। ये क्या है, ये आपकी एक्सपेक्टेशन है। Decrease in investor required rate of return will cause share price to go up, क्योंकि आप 10% एक्सपेक्ट कर रहे हो, अगर वो 12% परफॉर्मेंस दे रहा है तो। तो अगर शेयर, तो अब मैं आपसे पूछता हूं कि अगर मेरे शेयर प्राइस बढ़ते जाएगी तो मेरा पी रेशो हाई होगा या कम होगा? मेरा मार्केट में शेयर प्राइस बढ़ते जा रही है, मार्केट प्राइस इंक्रीज होते जा रही है, what impact on my PE ratio, it will increase और इट विल डिक्रीज? सर सीधी बात है, अगर मेरा पी रेशो अभी 100 था और ईपीएस 2 था तो ये 50 हो गया। अब ये 200 कर दूं, 200 डिवाइडेड बाई 2 कर दूं तो ये क्या हो जाएगा सर, 100 हो जाएगा। तो जितना ज्यादा मेरी मार्केट प्राइस बढ़ती जाएगी उतना मेरा पीई रेशो भी क्या होते जाएगा, बढ़ते जाएगा।
एम आई क्लियर? यहां तक आपको क्लियर है कि पी रेशो का सीधा इंपैक्ट किससे? कंपनी की अर्निंग से। सर अर्निंग बढ़ती जाएगी और मार्केट प्राइस शेयर की कांस्टेंट है तो पी रेशो क्या होगा सर? पी रेशो क्या होते जाएगा? अगर मेरी अर्निंग ग्रोथ बहुत ज्यादा है और मेरी मार्केट प्राइस उतनी नहीं बढ़ रही तो मेरा पी रेशो क्या होते जाएगा? डाउन होते जाएगा। ये एनालिसिस आपको सोचते आना चाहिए। ठीक तो बोल रहे हो सर आप, लिखने की कोई जरूरत ही नहीं है, फिर भी अगर सोचें यहां पर हमको एनालिसिस के ऊपर फोकस करना है कि सर अगर आप बार बार बोल रहे हैं कि सौ रुपए मेरी मार्केट प्राइस थी, पहले मेरा अर्निंग पचास थी तो मेरा दो आता है, अब मेरा शेयर प्राइस जो है, अरे सॉरी पेन नहीं चल रहा है, एक सेकेंड, चलो चार्ज करना पड़ेगा उसको, अब ऐसे ही लिख लेते हैं। हम्म, सो हम क्या बोल रहे हैं सर, हम ये बोल रहे हैं, अभी वो दस के आगे मैं लिख नहीं पा रहा हूं, वो पेन थोड़ा सा डिस्चार्ज हो गया है तो चार्ज हो रहा है, दो मिनट में हो जाएगा। हम्म, तो सर इसका मतलब अगर मेरी मार्केट प्राइस हंड्रेड है और मेरी अर्निंग भी हंड्रेड हो जाए तो मेरा पी रेशो क्या हो जाएगा? तो अर्निंग बढ़ने से मेरा पी रेशो क्या होता है? डाउन होता है। ये बात आपको समझना थी। अब हमने कुछ बातें और मेंशन की हुई हैं, अगर आप नोट करें। Decline in the dividend growth, decline in the dividend growth will cause share price to decrease. अब मुझे बताइए, अगर एक कंपनी ज्यादा डिविडेंड देती है, ज्यादा डिविडेंड देती है तो उसकी शेयर प्राइस बढ़ेगी या कम होगी? अब आपको आंसर देना है। सर एक कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड दे रही है, डिविडेंड ग्रोथ, अब डिविडेंड ग्रोथ उसकी बढ़ते जा रही है तो उसकी शेयर प्राइस पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? नॉर्मल तरीके से सोचना है सर, एक कंपनी की शेयर डिविडेंड ग्रोथ है, मतलब पहले हर साल कंसिस्टेंटली डिविडेंड, पिछले साल दस परसेंट दिया था, इस साल पंद्रह परसेंट दिया, पंद्रह परसेंट दिया तो बीस परसेंट दिया, बीस परसेंट दिया, पच्चीस, मतलब कंसिस्टेंटली अपने प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। और अगर, अगर कंपनी की डिविडेंड ग्रोथ होते जा रही है तो उसके कारण शेयर्स के प्राइस के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये आपको सोचना है। आप यहां पे बहुत सारे लोग गलत सोचेंगे, अब मैं आपको एग्जांपल दे दे के समझाऊंगा। अभी आप सोचो आपको ये सब नहीं पता है। एक कंपनी सौ कमाती है और बीस परसेंट डिविडेंड दे देती है। एक कंपनी सौ कमाती है, थर्टी परसेंट डिविडेंड दे देती है। किस कंपनी की ग्रोथ ज्यादा है, क-, कौन सी कंपनी ग्रोथ करेगी? शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात नहीं कर रहा हूं।
ट्वेंटी परसेंट वाली ग्रोथ ज्यादा करेगी, ये इसका नाम यहाँ ए लिख लो, कितने लोग ए बोलते हैं, कितने लोग बी बोलते हैं। एक कंपनी बीस परसेंट डिविडेंड दे रही है, कंपनी तीस परसेंट डिविडेंड दे रही है। सर जी अगर बीस परसेंट हम डिविडेंड देते हैं तो इसका मतलब अस्सी परसेंट हमारे पास सेव हो जाएगा, सेविंग हो जाएगी। यहाँ पे सेविंग सत्तर परसेंट, क्योंकि तीस परसेंट तो हम शेयर होल्डर को बांट, तीस परसेंट बांट देते तो सत्तर परसेंट, तो जिसकी ज्यादा सेविंग उसकी ग्रोथ भी क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी। हाँ सर, उसकी ग्रोथ ज्यादा हो जाएगी, तो ग्रोथ ज्यादा होगी तो शेयर प्राइस क्या होगी, हाई होती जाएगी, ऊपर जाती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो ये भी सोचना, तो इसीलिए यहाँ पे मेंशन किया गया है। अब थ्योरी को पढ़ो, decline in the dividend growth will cause to share price to decline. मतलब अगर कंपनी का डिविडेंड ग्रोथ कम है, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो प्रॉफिट भी कम कमा रही है। यार अगर डिविडेंड बांटते किसमें से, ये भी एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। तो कई बार आप उल्टा सोच लेते हो कि डिविडेंड कम दे रहे हैं तो इसका मतलब शेयर प्राइस भी कम आएगी। यहाँ पे देखो ऐसा लिखा है शेयर प्राइस टू डिक्लाइन। क्यों? क्योंकि डिविडेंड किसमें से बांटते हैं, प्रॉफिट में से बांटते हैं। और अगर हम प्रॉफिट कम बांट रहे हैं इसका मतलब हमारा कंपनी में लोग इन्वेस्टमेंट करना नहीं पसंद करेंगे, और अगर हमारी कंपनी में इन्वेस्टमेंट पसंद नहीं करेंगे तो हमारी कंपनी के शेयर प्राइस क्या हो जाएगा, कम होते जाएगा, और इसके कारण जरा हमारा पी रेशियो भी क्या हो जाएगा, लो होते जाएगा। तो ये एक, ये भी पर्सपेक्टिव सोचना पड़ेगा कि सर डिविडेंड ग्रोथ कम है, इसका मतलब कंपनी कम डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। तो ये तो क्या लिखा था, डिविडेंड ग्रोथ, ज्यादा से ज्यादा डिविडेंड देने पर। अब एक बात कर रहे हैं इंक्रीजिंग Dividend Yield। अब ये यील्ड का मतलब ज्यादा से ज्यादा डिविडेंड बांटना है। अब देखो increasing dividend yield indicates that share price is declining. जैसे मैंने अभी आपको बताया, दो रीजन बताएँ तो इंक्रीज और डिक्रीज दोनों का इंपैक्ट क्या पड़ सकता है कि इंक्रीजिंग Dividend Yield। अभी Dividend Yield का फॉर्मूला बताएँगे आपको नीचे, फॉर्मूला देख रहे हो क्या लिखा है, फॉर्मूले पे ध्यान दो। एनुअल डिविडेंड पर शेयर और मार्केट प्राइस पर शेयर। मतलब सोचो कि आप दस हजार का डिविडेंड बांटते हो, दस हजार रुपए डिविडेंड बांट रहे हो, पर शेयर लिखा है, और आपके एक शेयर की प्राइस लेट से टू थाउजेंड है, ये Dividend Yield, Dividend Yield. तो अब क्या बोला कि हम को पर शेयर पर इतना पैसा मिलता है डिविडेंड के रूप में। यही हुआ ना कि अगर एक रुपए लगाऊँ तो पाँच रुपए मिलता है। बहुत माइन्यूटली समझना पड़ेगा। अगर ऐसा होता बीस हजार डिवाइडेड बाई दो तो ये दस रुपए होता। तो आप एज ए इन्वेस्टर क्या चाहोगे, दो हजार रुपए लगा के बीस हजार मिले या दो हजार लगा के दस हजार मिले? तो सर ये हमको दस रुपए ज्यादा बेटर लगेगा। अगर ये लो आएगा तो Dividend Yield हमारा क्या हो गया, तो नीचे ऊपर आंसर पढ़ो अब, Dividend Yield, increasing Dividend Yield. अब यहाँ पर उल्टा सोचना पड़ेगा कि कंपनी ज्यादा से ज्यादा डिविडेंड दे रही है, कंपनी ज्यादा से ज्यादा डिविडेंड दे रही है तो उसके पास ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी भी क्या हो जाएगी, increasing dividend share price is declining. मतलब अगर कंपनी बहुत ज्यादा डिविडेंड बांट दे तो उसकी शेयर प्राइस कम हो जाती है बेटा। कंपनी अगर increasing dividend indicate that share price is declining, ये कई बार बच्चे उल्टा सोच लेते हैं कि सर डिविडेंड बहुत ज्यादा मिल रहा है। एज ए इन्वेस्टर नहीं सोचना, एज ए कंपनी सोचना है कि अगर कोई कंपनी बहुत, मतलब मैं आपसे अगर कंक्लूजन में पूछूँ, अब जरा इसका एक पोल पे आंसर देना, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, मैं एक पोल क्रिएट कर रहा हूँ। अगर हाई डिविडेंड है तो कंपनी के शेयर की प्राइस ज्यादा होगी, हाई, मैंने एक आंसर लिखा हाई और एक बेटा लो। मैं क्लास में जानना चाहता हूँ अगर हाई और लो, अगर हाई डिविडेंड है तो शेयर प्राइस ज्यादा होगी या लो डिविडेंड होगा तो ज्यादा प्राइस होगी, एक आपको क्या लगता है? क्लास में बच्चे लो में ज्यादा बच्चे पार्टिसिपेट करने की, सर अगर कंपनी कम से कम डिविडेंड देती है तो उसके पास ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अवेलेबल होता है, और अगर ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अवेलेबल होगा तो ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट को हम री इन्वेस्ट कर पाएँगे, तो ज्यादा से ज्यादा क्या कमा पाएँगे, प्रॉफिट कमा पाएँगे, और ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाएँगे तो हमारे शेयर की प्राइस क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा जाए। इसीलिए लिखा है कि increasing dividend indicate the share price is declining. मतलब अगर कंपनी डिविडेंड ज्यादा दे रही है यहाँ पर, ये वाली सिचुएशन में, ये वाले इस सिचुएशन में कंपनी ज्यादा दे रही तो ऐसी कंपनी के शेयर की प्राइस कम होती जाएगी, ये ध्यान रखना, डाउन होती जाएगी, और इस प्रकार की कंपनी की शेयर की प्राइस बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि कंपनी ने दस हजार ही डिविडेंड दिया, इन्होंने बीस हजार डिविडेंड दिया, इन्होंने ज्यादा डिविडेंड बांट दिया, मतलब इनके पास प्रॉफिट री इन्वेस्ट करने के लिए कम है। तो Dividend Yield का फॉर्मूला क्या है? Annual dividend per share divided by market price per share. तो जितना ज्यादा डिविडेंड उतना कम प्रॉफिट अवेलेबल।
अब एक इन्वेस्टर, इन्वेस्टर ज्यादा से ज्यादा डिविडेंड चाहेगा या कुछ कम डिविडेंड चाहेगा? अब आपको क्या लगता है? मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछूँ, इन्वेस्टर, इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताइए, इन्वेस्टर ज्यादा डिविडेंड चाहेगा या कम डिविडेंड चाहेगा? मोर डिविडेंड, सभी को मोर लगता है। तो बेटा इसका आंसर सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, यहाँ पे लिखा है, पढ़ लीजिए आप। Different circumstances have different perspectives. एक बुजुर्ग आदमी है, रिटायर पर्सन को रेगुलर इनकम चाहिए, हाई डिविडेंड चाहेगा, वो चाहेगा कि यार मुझे हर महीने हर साल, क्योंकि मेरी तो एक पेंशन जैसे हो जाए। लेकिन एक यंग पर्सन है, वो क्या चाहेगा? ग्रोथ। बोले आज कंपनी का शेयर एक हजार का, एक साल बाद पंद्रह सौ का हो जाए, पच्चीस सौ का हो जाए। और ग्रोथ कब पॉसिबल है? जब कंपनी ज्यादा डिविडेंड दे या कम डिविडेंड दे। आप सोचो, आप दस हजार कमाओ और अपनी फैमिली को पाँच हजार बांट दो, तो फैमिली आपके शेयर होल्डर है, क्या आप ग्रो कर पाओगे? आप इनकम में सैलरी कमा के लेकर आते हो घर पे दस हजार रुपए, आपकी फैमिली बोलती बेटा पाँच हजार रुपए मुझे दे दिया कर, दे दिया, पाँच हजार बचे, फैमिली आपके शेयर होल्डर है। आप पाँच हजार सौ क्या करोगे? पाँच हजार में से दो हजार अपने लिए खर्चा कर लोगे, तीन हजार को इन्वेस्टमेंट करोगे, तो तीन हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट। अगर फैमिली बोले कि नहीं बेटा हमें तो हजार रुपए देते, दस परसेंट इतने में काम चला लेंगे, तो बस नौ बचा है ना, दो तू खर्चा कर, सेवन थाउजेंड रुपीज और शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर, तो पोर्टफोलियो बढ़ते जाएगा। तो इसीलिए ध्यान दीजिए कि Dividend Yield बहुत ज्यादा हो जाएगा अगर कंपनी का, तो उसके पास फ्यूचर ग्रोथ के लिए कुछ भी पैसा नहीं बचेगा, और फ्यूचर ग्रोथ के लिए पैसा नहीं बचेगा तो उसकी शेयर प्राइस धीरे धीरे क्या हो जाएगी, डिक्लाइन होते जाएगी। हाँ, तो नवनीत सिंह ने बिल्कुल सही लिखा, low dividend lead to more growth in the company, और जहाँ ज्यादा ग्रोथ है वहाँ पर शेयर प्राइस भी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो जहाँ पर लो डिविडेंड वहाँ के शेयर प्राइस ज्यादा होगी, और शेयर प्राइस जहाँ पर ज्यादा होगी वहाँ पे पी रेशो क्या होगा बेटा? जहाँ पे शेयर प्राइस ज्यादा, शेयर प्राइस ज्यादा, तो केवल शेयर प्राइस से होता है कि अर्निंग से भी डिपेंड करता है, तो दोनों का रिलेशन है, केवल शेयर प्राइस के ऊपर नहीं देखा जाता। तो आपने पता चला बोले सर इसकी शेयर प्राइस एक हजार, इसकी शेयर प्राइस दो, ये देखो इसकी अर्निंग पाँच सौ है, इसकी अर्निंग चार हजार है, ये, ये भी तो डिपेंड करता है ना। तो यहाँ पर तो पी रेशो टू आ गया, यहाँ पर पी रेशो पॉइंट फाइव आया। तो केवल शेयर प्राइस नहीं, साथ में अर्निंग को भी क्या करना पड़ेगा, कंसीडर करना पड़ेगा। उधर फोर थाउजेंड अर्निंग थी, इधर फाइव थाउजेंड अर्निंग थी, lots of things are तो आपके दिमाग में आपको ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट बिठाना पड़ेगा। मैं थ्योरी को प्रैक्टिकल जैसे ही समझा रहा हूँ कि सर Dividend Yield, तो Dividend Yield का फॉर्मूला क्या? यील्ड मतलब अर्निंग, यील्ड मतलब अर्निंग। तो एक शेयर होल्डर को, एक इन्वेस्टर को, अगर आपको इन्वेस्टर का रिटर्न निकालना है तो बेटा क्या-क्या करना पड़ेगा? हम्म, कंपनी का किसी, मुझे बताइए, एक कंपनी में आपने एक कंपनी के शेयर में कितना प्रॉफिट कमाया, ये क्या कैसे पता करोगे? केवल डिविडेंड इनकम से या कुछ और इनकम से भी पता करोगे? क्या डिविडेंड ही आपकी अर्निंग कहलाती है या कुछ और भी कहलाता है? नहीं सर, केवल डिविडेंड नहीं, डिविडेंड के साथ में कैपिटल गेन। सर एक कंपनी का शेयर खरीदा था सौ रुपए में, मार्केट प्राइस उसकी एक सौ बीस हो गई, तो बीस तो ये हो गया, कंपनी ने दो रुपए का डिविडेंड दिया, ऐसे मिला के हमने बाईस रुपए कमाए ना। ये ट्वेंटी टू क्या है? ये आपका रिटर्न है। तो आपको किसी कंपनी में केवल डिविडेंड के ऊपर नहीं भरोसे बैठना है कि अरे कंपनी ने, आप ये भी तो सोचो, आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करोगे तो उस इन्वेस्टमेंट करने के बाद क्या उसमें हमें कैपिटल एप्रिसिएशन हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो capital appreciation plus dividend is equal to ROI, return on investment. तो अगर सबसे लास्ट में मैंने नीचे फॉर्मूला लिखा हुआ, अभी आगे बढ़ेंगे, लेकिन नोट्स के सबसे लास्ट में लिखा उसको हमने यहाँ पे कवर कर लिया। अगर आप यहाँ पे देखें कि मैंने ऊपर मेंशन किया है, अभी ऊपर आएँगे, लेकिन इस पार्ट को हमने पहले पढ़ लिया। ये शेयर होल्डर रिटर्न, तो ये शेयर होल्डर का आरओआई है, क्या है? आरओआई। तो सर शुरू में हमारे, हमारी एंड में प्राइस हो गई एक सौ बीस रुपए, ओपनिंग प्राइस थी सौ रुपए, तो हमने बीस रुपए कमाए, प्लस उसने हमको पांच रुपए डिविडेंड दे दिया, तो टोटल कमाया कितना? पच्चीस। और शुरू में शेयर की प्राइस कितनी थी? सौ थी, तो हमारा यहाँ पर आरओआई कितना निकला? पच्चीस परसेंट। तो आरओआई निकालने के लिए हम कैपिटल गेन प्लस डिविडेंड दोनों को क्या कर सकते हैं, कंसीडर करते हैं। और कैपिटल गेन मतलब एप्रिसिएशन, और एप्रिसिएशन कैसे निकलता है? एंडिंग माइनस ओपनिंग, ये दोनों को आप निकालते हो, plus annual dividend per share divided by beginning per share कर देते हो, तो इसको बोलते हैं शेयर होल्डर रिटर्न। तो सर हमको पीई रेशियो समझ में आ गया, आरओआई समझ में आ गया, Dividend Yield समझ में आ गया। तो पी रेशियो अलग है, आरओआई अलग है, Dividend Yield अलग है। Dividend Yield मतलब अकेले, Dividend Yield का अकेले क्या मतलब है कि एक शेयर के ऊपर कितना डिविडेंड मिला। तो कभी भी Dividend Yield को आरओआई मत मान लेना।
क्लियर है ना ये कि सर हमको कंपनी ने, जैसे इस क्वेश्चन में हमको कंपनी ने पांच रुपए दिया, सौ रुपए हमने निकाला, तो ये हमारा पांच परसेंट Dividend Yield है। ये जो मैं ऊपर लिख रहा हूं ये फाइव परसेंट मेरा क्या है, Dividend Yield है। तो Dividend Yield का मतलब आरओआई नहीं होता। उस Dividend Yield में अगर हम कैपिटल एप्रिसिएशन को जोड़ दें तो वो आरओआई में बदल जाता है। और पी रेशियो क्या है कि कंपनी की मार्केट प्राइस के शेयर में कंपनी की अर्निंग कितनी है, इसको हम बोलते हैं पी रेशियो। तो आरओआई, पीई और dividend yield is a completely different scenario. Am I clear? किसी को कोई डाउट? तो अब आपसे एग्जाम में पूछा जाए तीनों में से हाई क्या क्या रखना है, तीनों में से सबसे पहले हाईएस्ट किसको जाओगे, कौन सी चीज ज्यादा हाई होना चाहिए, पी ज्यादा चलेगा, आरओआई ज्यादा चलेगा कि Dividend Yield ज्यादा चलेगा, क्या ज्यादा चाहोगे? तीनों में से सबसे नंबर वन किसको ज्यादा चाहोगे आप? फटाफट आंसर देते चलो बेटा, एमसीक्यू का क्वेश्चन पूछ रहा हूं, यही एमसीक्यू। हाँ सभी लोग समझ गए sir, ROI should be higher side. अब आई ना बात समझ में कि सर अल्टीमेटली केवल Dividend Yield नहीं, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यही हमारा सबसे बड़ा क्राइटेरिया होना चाहिए। ये जितना ज्यादा होगा उतना हमारे लिए क्या है, कंपनी के प्रोस्पेक्टिव से बेटर है। तो अभी बहुत कुछ समझना है, बहुत बड़ा चैप्टर है ये। अब यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया Dividend Yield का, पढ़ लीजिए। Suppose company A stock is trading at twenty rupees, दो कंपनी को कंपेयर कर रहे हैं, and pay its shareholder annual dividend one rupees per share. तो सर कंपनी का जो स्टॉक है वो बीस रुपए पे ट्रेड होता है, वो एक रुपए देती है, ठीक है। सपोज कंपनी बी का जो स्टॉक है वो फोर्टी पे ट्रेड हो रहा है, वो भी एक दे रही है, तो दोनों वन बाई फोर्टी और one by twenty. This means company dividend yield is five percent, while company B dividend yield only 2.5%. Assuming all other factors are equal, and an investor looking to use their portfolio to supplement their income would likely prefer company A over company B. अब इन्होंने देखो एक बात लिखी, इससे कंफ्यूज मत हो जाना कि वो वहां उसको पांच परसेंट ग्रोथ मिल रही है या उसको दो परसेंट मिल रही है, तो लेकिन उन्होंने एक बात भी लिखी, looking use their portfolio to supplement their income would prefer, मतलब केवल वो अपनी इनकम को रेगुलर चाह रहा है, तो वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बात नहीं कर रहे। उसका Dividend Yield भले ही क्या है, बीस रुपए कमा के भी एक दे रही है वो चालीस, लेकिन आप ये भी तो देखो कि वो कितना डिविडेंड बांट रही है, तो क्या वो ग्रोथ भी कर रही है। लेकिन अगर एक रेगुलर इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो डिविडेंड ज्यादा जिस कंपनी में मिलेगा उसको प्रेफर करना पसंद कर लेगा, लेकिन क्योंकि उसको रेगुलर इनकम मिल रही है, तो वो डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव भी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से हो सकते हैं, वो सिचुएशन एनालिसिस करेगी। तो इसलिए लिख रहे हैं investor looking to use their portfolio to supplement their income. Supplement their income मतलब वो चाह रहे हैं कि इनकम उनको रेगुलर मिलते जाए, तो वो बी से क्या करेगा, बी की जगह कंपनी ए में क्या करेगा, इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेगा। अब कई student dividend pay out ratio को Dividend Yield रेशियो समझ लेते, पे आउट रेशियो अलग कॉन्सेप्ट है। पे आउट मतलब आपके पास इनकम कितनी अवेलेबल थी और उसमें से कितना आपने बांटा, ये दोनों अलग कॉन्सेप्ट। मेरे पास 100 अवेलेबल थे, मैंने 50 बांटा, मतलब मैं अपनी इनकम का 50% क्या करता हूँ, बांट देता हूँ। तो 50% बांट देता हूँ तो 50% मेरे पास रिटेंशन में रह जाता है सर। तो इसीलिए नीचे नीचे मेंशन किया growth company tend to low pay out. जो कंपनी ग्रो कर रही है, जो कंपनी ग्रो कर रही है, जिनके पास मार्केट में अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा अवेलेबल है, ग्रोइंग कंपनी आपको कम से कम डिविडेंड देगी, क्योंकि वो चाहती हैं कि अपनी इस अर्निंग को क्या किया जा सके, डबल किया जा सके, इस कंपनी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज ज्यादा दिख रही। तो फॉर्मूला क्या है, डिविडेंड पे आउट रेशियो अलग है, dividend pay out ratio company के पॉइंट ऑफ व्यू से निकाला जाता है और Dividend Yield शेयर होल्डर के प्रोस्पेक्टिव से निकाला जाता है, ये ध्यान रखना। तो शेयर होल्डर अकेले चाहेगा कि उसकी Dividend Yield बहुत ज्यादा हो, कि वो 10 रुपए लगा के द-, 5 रुपए कमा ले, 10 रुपए लगा के 20 रुपए कमा ले, वो चाहेगा Dividend Yield 1 रुपए लगा के कितना Dividend Yield किया, वो ज्यादा चाहेगा। कंपनी के लिए देखेंगे तो डिविडेंड पे आउट रेशियो देंगे, कंपनी अगर ग्रो करने वाली कंपनी कम से कम डिविडेंड बांट के फ्यूचर के लिए अपने पास सेविंग रख लेती है। एम आई क्लियर? अब आपको Dividend Yield और डिविडेंड पे आउट रेशियो में किसी को कोई कंफ्यूजन बेटा आप चैट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो if you have any kind of doubt. Dividend pay out और Dividend Yield में। तो अब मैं आपसे लास्ट कंक्लूजन पूछूँ, इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या देखेंगे सर? Dividend Yield वो हाई चाहेगा कि लो चाहेगा बेटा? फटाफट बोलो, हाई और लो। Investor, investor, investor sir investor चाहेगा हाई, ठीक है। Conclusion, dividend pay out ratio किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे? कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कंपनी अगर ज्यादा डिविडेंड दे रही है तो कंपनी ज्यादा डिविडेंड दे रही है मतलब कहीं ना कहीं उसके पास ग्रोथ के लिए फंड कम है, तो डिविडेंड पे आउट रेशियो यहाँ से निकालेंगे। तो डिविडेंड पे आउट रेशियो का formula total dividend divided by net income भी किया जा सकता है। ये डिविडेंड पे आउट रेशियो है।
मतलब सर कंपनी ने एक हजार कमाया और दो सौ रुपए बांट दिया, तो ट्वेंटी परसेंट उसका क्या है, डिविडेंड पे आउट रेशियो। तो एट्टी परसेंट क्या हो गया बेटा? What is the meaning of eighty percent? अगर डीपीआर मेरा पे आउट रेशियो तो एट्टी परसेंट क्या है? सेविंग, और इसको क्या बोलेंगे? रिटेंशन रेशियो। क्या बोलेंगे? तो one minus DPR is equal to retention ratio. तो यहाँ पे वही फॉर्मूला वापस लिखा, dividend per share divided by earning per share, दोनों फॉर्मूले एक ही हैं। टोटल डिविडेंड, यहाँ पे देखो टोटल डिविडेंड था डिवाइडेड बाई नेट इनकम था, यहाँ पे क्या है dividend per share divided by earning per share, दोनों अलग नहीं है, दोनों एक ही है, एक जैसे ही है। समझ में आ गया? टोटल डिविडेंड बाई, ये देखो टोटल टोटल लिखा ना, टोटल तो टोटल नेट इनकम है, और अगर एक शेयर के ऊपर नेट इनकम निकाल तो नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे जो डिविडेंड पर शेयर लिखा हुआ, दोनों में जरा माइन्यूटली ऑब्जर्व करो, देखो समझो घर पे जब थ्योरी, इसीलिए थ्योरी के नोट्स आपको दिए जा रहे हैं सब ये बना बना के कि देखो यहाँ पे लिखा है बीस हजार कमाया, पंद्रह हजार रिटेन कर दिया, तो पांच हजार क्या होगा, शेयर होल्डर को बांट दिया, तो twenty five percent is dividend pay out ratio, तो seventy five percent is your retention money. ये सब चीजें आपको क्या करना पड़ेगी, अंडरस्टैंड। अब एक कॉन्सेप्ट और आ रहा है, ऊपर का हो गया ना सारा थ्योरी, एक कॉन्सेप्ट और आ रहा है sir, earning yield. Earning yield का फॉर्मूला आप देख रहे हैं, किसका उल्टा दिख रहा है आपको, ये किसका उल्टा? हाँ कृष्णा ने ठीक लिख दिया। अभी आपको याद है एक ऊपर फॉर्मूला पढ़ के आ रहे हैं, एमपीएस अपॉन में ईपीएस। तो बताइए ये रेशो हाई पसंद करोगे लो पसंद करोगे? सर ऐसे समझ में नहीं आता, वो आप लिखते हो ना फिगर, उससे समझ में आता है। फॉर्मूला क्या है सर? कंपनी का अर्निंग सौ रुपए, मार्केट प्राइस पचास, ये दो, कंपनी की अर्निंग पांच सौ, मार्केट प्राइस पचास, मतलब पचास रुपए लगाकर पांच सौ कमा लेता हूं।
या ऐसा समझू, इसको भी काट दूं, इसको भी काट दूं, इसको भी काट दूं, एक रुपए लगाकर दस रुपए कमाता हूं, यही मीनिंग हुआ ना कि एक रुपए लगाकर दस रुपए कमा लेना, यही तो मीनिंग हुआ। अगर आप ऊपर देखें ईपीएस ऊपर है नीचे एमपीएस है, तो एक डॉलर इन्वेस्ट करके कितना कमा रहे हो, this is called earning yield. तो एज ए इन्वेस्टर क्या पसंद करोगे सर, इसको लम-, ज्यादा पसंद करोगे ना, हाई, ये हमें हमेशा इंक्रीजिंग ट्रेंड में होना चाहिए। Earning yield is the rate of return of the purchase price of the share of the common stock. It is the reciprocal of the P ratio and thus measure the amount of earning investor expected to receive per dollar invested. एक डॉलर को इन्वेस्ट तो जितना ज्यादा इसकी बारिश हो जाएगी, ये बा-, बाबा जी इसीलिए बनाए हैं कि एक इन्वेस्टर चाहेगा कि उसका Earning Yield क्या हो, ज्यादा हो। तो sir E Y plus D Y, ये दोनों हमारे हमेशा क्या चाहेंगे, हम ज्यादा से ज्यादा चाहेंगे एज ए इन्वेस्टर आप ज्यादा। और अगर आपको कोई कंपनी Earning Yield भी ज्यादा दे रही है, Dividend Yield भी ज्यादा दे रही है, तो उस प्रकार की कंपनी में आप क्या करोगे? हाँ कृष्णा ठीक लिख रहे हैं आप। मार्केट कैप का मतलब मार्केट कैपिटलाइजेशन। तो ऑब्वियस सी बात है सर, जिस कंपनी में Earning Yield भी ज्यादा है, जिस कंपनी में डिविडेंड, तो आप इन्वेस्ट करना सीख गए हो। अब आप एनालिसिस करोगे स्टॉक एक्सचेंज में, तो ये एनालिसिस आपको आना चाहिए। अब Earning Yield को और थ्योरेटिकल अच्छा आर्टिकल था वो लिख दिया, पढ़ लीजिए इसको, समझ में आ जाएगा, पढ़ लीजिए, रीड कर लीजिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात लिखी है यहाँ पे, स्टॉक के वैल्यूएशन में ये हेल्प नहीं करता है, ये इन्वेस्टर के प्रोस्पेक्टिव से कि इन्वेस्टर को कितना रिटर्न मिल रहा है। तो आप बहुत सारी कंपनी में देख रहे हैं, A company, B company, C company, जिसका Earning Yield ज्यादा होगा उस कंपनी में आप क्या कर दोगे, इन्वेस्ट कर दोगे। तो डिफरेंट सिक्योरिटीज आप बहुत सारी कंपनीज में देख रहे हो कि कौन सी कंपनी Earning Yield आपको ज्यादा दे रही है, उस प्रकार की कंपनी में आपका क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट यहां पर बढ़ते जाएगा। Am I clear sir? Dividend yield, earning. तो सर एक जगह हम सारे फॉर्मूले लिख लेंगे और एनालिसिस करेंगे। और जब आप एमसीक्यू करोगे तो एक काम करना बेटा, जब आप एमसीक्यू करने जाओगे ना तो ये फॉर्मूला सारी एक जगह लिख लेना। फॉर्मूला एक जगह लिख लिया तो उससे क्या होगा कि आपको थोड़ी सी आसानी होगी, आपको फॉर्मूला में क्या बढ़ रहा है। जब आप एमसीक्यू करने जाते हो तो आपको ये सारी चीजें सोचनी पड़ेगी। तो फॉर्मूले में पता चला Earning Yield नहीं आ रहा, Earning Yield में सर ऊपर क्या था नीचे क्या था, तो एक बार फॉर्मूले की लिस्ट सामने बना के लिखना कागज पे और फिर स्टार्ट करना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कि sir dividend per share, DPS ratio क्या था, Dividend Yield क्या था, Earning Yield क्या था, पी रेशो क्या था, और की टेक अवेज को ध्यान में रखने के बाद प्रॉपरली एनालिसिस करने के बाद आप एमसीक्यू करें। अब प्रैक्टिकल एग्जांपल दे दिया मैंने यहाँ पे, Earning Yield, जॉन के पास दो कंपनी के शेयर्स हैं, कंपनी एबीसी और कंपनी एक्सवाईजेड, तो उसको दोनों में से कोई एक सिलेक्ट करना है। तो ABC corporation that is currently traded at eight rupees per share, तो आठ डॉलर पे ट्रेडेड हो रहा है वो, while the company is earning per share for last twelve month period, मतलब पिछले बारह महीने में point three five dollar per share, ये भी पर शेयर है, पर पर के ऊपर बड़ा ध्यान देना, नहीं तो पता चले वहाँ पर लिखा है वहाँ टोटल लिखा है। On the other hand the stock of X Y Z forty five, इसका फोर्टी फाइव में मिल रहा है और इसकी अर्निंग पॉइंट सिक्स फाइव है, तो आपने यहाँ पे निकाल के देखा ये चार परसेंट रिटर्न दे रहा है, ये वन पॉइंट फोर रिटर्न दे रहा है, तो आप खुद ही बता दोगे। The calculation above shows that very dollar invested in ABC Corporation generate four percent while every dollar invested in XY generate only one point four percent. तो ऑब्वियसली बात है चार परसेंट रिटर्न कंपनी जो दे रही है उसमें क्या करोगे, इन्वेस्ट करोगे कि नहीं करोगे? तो जो कंपनी आपको ज्यादा रिटर्न देती है उसमें क्या करते हैं, हम इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब इसी प्रकार से कुछ और फॉर्मुलेज दिए गए, बुक वैल्यू पर शेयर निकाल के देना, बुक वैल्यू पर शेयर। तो बुक वैल्यू के लिए हमको क्या चाहिए होती है sir? Balance sheet. Balance sheet में हमने पढ़ा था इक्विटी सेगमेंट, तो यह लिख दिया टोटल इक्विटी सेगमेंट। आप इक्विटी की डेफिनेशन पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हो, आप यहाँ मत पूछना इक्विटी का मतलब कॉमन शेयर तो अकेले नहीं समझते, कुछ और समझते हो ना। इक्विटी का क्या मतलब है? इक्विटी का मतलब केवल कॉमन शेयर होता है क्या बेटा? केवल कॉमन शेयर होता है क्या? ये ध्यान रखना, पता चले ये टोटल शेयर होल्डर इक्विटी लिखा है तो टोटल शेयर होल्डर में से हमने प्रेफरेंस शेयर को माइनस कर दिया। पहला लेक्चर समझाया था ना इस इक्विटी की डेफिनेशन, देखो यहाँ काम आ रही है बेसिक लेक्चर में। तो सर इक्विटी के अंदर हम लोग common share, preference share, retained earning, OCI, ये सब याद करो डेफिनेशन इक्विटी की, वो सारा इक्विटी उसमें से प्रेफरेंस, तो वो कहाँ से निकलती है? इक्विटी का दूसरा नाम बताओ बेटा, आपको याद हो तो दूसरा नाम बताओ, दो तीन नाम बताए थे आपको, फटाफट बताओ इक्विटी। हाँ कृष्णा को याद है, और किसी को? बेटा लिख नहीं रहे मतलब पढ़ नहीं रहे पहला लेक्चर। इक्विटी का दूसरा नाम फटाफट लिखो, नेटवर्थ, शिवम गुप्ता, ठीक है। और?
ऑनर फंड। तो नेट एसेट्स कहां से निकलती है? Total assets less total liability, तो नेट एसेट। और इस नेट एसेट्स को ही क्या बोलते हैं? इक्विटी। तो उस इक्विटी में से हमने क्या कर दिया? प्रेफरेंस शेयर को माइनस कर दिया और नंबर ऑफ शेयर कर दिया, तो इससे क्या निकलेगी? बुक वैल्यू पर शेयर। तो बुक वैल्यू पर शेयर हायर लोअर अच्छी चाहिए आपको, हम्म, हायर की लोअर? तो सर हमेशा हम चाहेंगे ना कि हमारी बुक वैल्यू ज्यादा से ज्यादा हमारे पास असेट्स पड़ी हो, तभी तो नंबर ऑफ शेयर, तो बुक वैल्यू यहां से निकाल लेंगे, फॉर्मूला सिंपल था। बट बुक वैल्यू के कुछ लिमिटेशन है, तो ये तो केवल बुक्स में रिकॉर्डेड होती है, मार्केट वैल्यू तो होती नहीं है। That is valuation based on solely on the amount recorded in the books. तो बुक्स में तो मैनिपुलेशन हो सकता है, बुक्स में तो हिस्ट्री ओल्ड वैल्यू हो सकती है, उसकी फेयर मार्केट वैल्यू कुछ और हो सकती है। सोचो कि सर एक बुक में मशीनरी आ रही है, वो बहुत पुरानी खरीदी थी, वो तो बुक में तो हिस्टोरिकल कॉस्ट है। तो बुक्स कभी भी केवल सोनली बुक्स पे, तो बुक्स में तो मैनिपुलेशन हो सकता है। और बुक्स वैल्यू में फ्यूचर अर्निंग को पता ही नहीं करते, क्योंकि उसमें हमारी मार्केट वैल्यू के बारे में तो कुछ लिखा ही नहीं है। और जब हम बुक्स में लेते हैं तो बहुत सारे अकाउंटिंग एस्टिमेट लेते हैं, इतना डेप्रिसिएशन लगेगा, इतने हमारे अका-, हमारी डाउटफुल डेप्स हो सकती है। तो कई बार हम क्या करते हैं, एसेट्स को ओवर स्टेटेड भी दिखा देते हैं। तो कभी भी बुक वैल्यू कभी भी आपको शेयर की सही प्राइस नहीं बताएगी। ध्यान रखिए, शेयर की अगर आपको सही प्राइस पता करना है तो आपको मार्केट वैल्यू को पता करना पड़ेगा। अब ऐसा भी हो सकता है कुछ बुक में एसेट्स आपने लोन लेके बता रखी हो, कोलेटरल के रूप में रख दी हो, तो हो सकता है कि आपने वो लायबिलिटी अभी बुक्स में रिकॉर्ड ही ना करी हो। तो बुक वैल्यू के क्या है, ये लिमिटेशंस है। व्हाट इज द लिमिटेशंस? तो ये लिमिटेशन थ्योरी में पढ़ना, लेकिन मैंने फिर भी आपको एक्सप्लेन करके दे दिया कि सर बुक वैल्यू हम तो ज्यादा से ज्यादा दिखाने की कोशिश कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं। बुक वैल्यू मतलब net assets, net asset divided by number of share, मतलब पर शेयर की बुक वैल्यू आ गई। इसी तरीके से एक मार्केट वैल्यू होती है, तो मार्केट प्राइस डिवाइडेड बाई, ये आपका सही एनालिसिस होगा। चैप्टर खत्म, बस यही था। तो जो हमने एक घंटे की थ्योरी पढ़ी, उससे आपके दिमाग में थ्योरी का काम कंप्लीट हो जाना चाहिए। और आज जाकर आपको